खबर मिल रही थी कि दो terrorist कालाकोट के इलाके में यहाँ पे अपनी गतिविधियाँ बढ़ा के उन्होंने काम बढ़ा रखा है। और 19 तारीख के रात को हमको ये कंफर्म्ड खबर मिली कि एक Pakistan का हाई रैंक्ड एलईटी terrorist जिसका नाम की कारी है, वो जो कि काफी समय से Rajouri और पुंछ के इलाके में एक्टिव था, उस वो अपने एक साथी के साथ इस इलाके में ऑपरेशंस के लिए यहाँ पे शामिल हुआ है। इस खबर के आधार पर तुरंत सारे सिक्योरिटी फोर्सेस जहाँ पे शामिल राष्ट्रीय राइफल्स, Jammu Kashmir पुलिस और बाकी इंटी एजेंसीज, उन्होंने तुरंत ऑपरेशंस को कारगर रूप में शामिल किया, प्लानिंग की और साथ ही साथ तुरंत अपनी एक्टिविटीज शुरू कर दी उन्होंने। 22 तारीख को करीबन साढ़े साढ़े आठ बजे, आठ बज के तीस मिनट पर दोबारा जनरल एरिया काबूकोट, जहाँ पे पहले खबर आई थी, इन दो terrorist का दोबारा सूचना मिला कि इनकी यहाँ पे गतिविधियाँ चल रही हैं। इस खबर के आधार पर सर्च ऑपरेशंस लॉन्च किए गए, क्योंकि इस इलाके में जंगली जंगली इलाका है, जंगल के इलाका है और साथ में कुछ सिविल लोगों के ढोक भी हैं। बड़े तफसील से यहाँ पे प्लानिंग की गई थी ऑपरेशंस की। जिस इलाके में हमारी पार्टी सर्च कर रही थी उस समय उस इलाके में एक सिविलियन का एकोमोडेशन भी था या फिर ढोक था, और सर्च के प्रक्रिया के दौरान अचानक फायरिंग शुरू हो गई है terrorist के द्वारा। सिविलियंस को खतरा, कि सिविलियंस की जान को खतरा, जहां के वहां पे लेडीज भी थे और बच्चे भी थे, जो पार्टी के कमांडर थे कैप्टन प्रांजल, सबसे पहले वो कवर से बाहर निकल के उन्होंने जो बच्चों को और लेडीज को वहां से सेफ्टी के लिए निकाला और तुरंत ही जवाबी फायर की कार्रवाई की। कैप्टन प्रांजल, एमबी प्रांजल और उनके टीम मेंबर्स लगातार terrorist को एंगेज करते रहे और फायर बरकरार बना के रखे ताकि वो terrorist वहां से निकल ना पाए। साथ ही साथ बाकी जो कॉलम्स थे जिस ऑपरेशन के लिए तैयारी हालत में थे, तुरंत ही वो लॉन्च हो गए थे और इस इलाके के लिए उन्होंने बिल्डअप करना शुरू कर दिया था। कैप्टन प्रांजल की टीम कब तकरीबन आधे घंटे तक उनको लगातार terrorist को घमासान में जवाबी हमला बार बार करते रहे। इसी समय के दौरान एक बुलेट की वजह से जो उनको लोगी लगी, अपने उनके सर पे लगी, इसकी वजह से उनको शहादत मिली और उन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। पर इस ऑपरेशन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा यह था कि उन्होंने बिल्कुल कांटेक्ट को ब्रेक नहीं होने दिया। उस इलाके के अंडरग्रोथ, बोल्डर्स, बहुत ही मुश्किल टेरेन, इस सब का एडवांटेज लेके terrorist जंगल के अंदर चले गए और लगातार फायर को उन्होंने बरकरार रखा। हमारे ट्रुप्स, जिसमें कि शामिल है नाइन एस एफ और टू एस एफ, उन्होंने इस कांटेक्ट को बना के रखा और terrorist का सर हमेशा नीचे रखा। ये फायर फाइटिंग काफी समय तक चलता रहा और इस समय के दौरान धीरे धीरे करके हमारे स्पेशल फोर्सेस और हमारे बहादुर जवान इन terrorist के नजदीक आए।
इस प्रक्रिया के दौरान हमारे तीन soldiers शुरू में घायल हो गए थे, उसके बाद बाद में कंफर्म हो गया कि वो अपने चोट की वजह से उनका सैक्रिफाइस हो गया था। पर यह फायर फाइटिंग कंटिन्यू होता रहा और ये यकीन किया गया कि ये terrorist वहां से निकल ना पाए। जब तक ये ऑपरेशन आगे बढ़ता रहा, करीबन शाम का 1730 बजे का समय हो गया था और अंदेशा था कि बहुत शीघ्र ही अंधेरा होने वाला है और इसके वजह से साथ ही साथ एडिशनल ट्रूप्स की बिल्डअप और प्लानिंग करी गई थी ताकि फिर वहां से कोई निकल ना पाए। इसमें हमारे अन्य RR unit 54 RR, 2 SF, 63 RR, 9 SF सभी ट्रूप्स इंक्लूडिंग जेकेपी उन्होंने कॉर्डन को एस्टैब्लिश किया और यकीन किया कि उनकी पूरा अच्छी तरह से इस इलाके को कंट्रोल में हासिल कर सके। रात भर इस इलाके को यूएवी के द्वारा नाइट एनेबल्ड कैमरास और मॉडर्न इक्विपमेंट जो कि ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किए जा रहे थे, उसके सहायता से इस इलाके पे अच्छी तरह से निगरानी बनी निगरानी बनी रखी गई और ये यकीन किया कि terrorist वहां से निकल ना पाए। तेईस तारीख के सुबह फर्स्ट लाइट पे दोबारा सर्च की कार्रवाई को आगे बढ़ाया गया और इसमें करीबन सात बज के चालीस मिनट पर एक terrorist जो कि उस कॉर्डन के अंदर ही था पर निकलने की कोशिश कर रहा था, उसको हमारे पैराट्रूपर सचिन ने उसको आ, उसको आइडेंटिफाई कर लिया और उसने तुरंत ही उसके ऊपर फायर डाला। सचिन के फायर के ऊपर terrorist ने भी जवाबी जवाबी फायर किया और उस फायर के दौरान सचिन घायल हो गए। पर तुरंत ही टू एसएफ और नाइन एसएफ की बाकी टीम्स ने तुरंत ही बिल्डअप कर लिया था और ये फायर को लगातार बनाए रखा गया और तकरीबन करीबन तीन सौ तेरह सौ तीस बजे तक दूसरा terrorist भी एलिमिनेट कर दिया गया। इस ऑपरेशन में पांच सूरवीर कैप्टन प्रांजल, कैप्टन शुभम, हवलदार माजिद, लांस नायक संजय बिष्ट, जो कि हाल ही में बुद्धल के इलाके में भी terrorist के साथ ऑपरेशन में ही शामिल हुए थे, और पैराट्रूपर सचिन, इन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। We are very proud of them. They fought well, they fought hard and they fought for their brothers. इन्होंने देश के सर्वोच्च इज्जत के लिए और terrorist के एलिमिनेशन के लिए जो शहादत प्राप्त की है, हम सबको इनसे प्रेरणा मिलती है और ये यकीन दिलाते हैं आपको कि ये कार्रवाई आगे भी बरकरार रहेगी। ये दोनों ही terrorist फॉरेन terrorist थे, जिनमें से एक था जो कि कारी था, वो बहुत ही वांटेड terrorist था और ये यकीन में आया है कि इन्होंने Pakistan और Afghanistan के Afghanistan के इलाके में इन्होंने ट्रेनिंग हासिल की है और कारी एक आईईडी एक्सपर्ट भी है और ये बहुत Trained स्नाइपर भी है।
काफी विश्वसनीय सूत्रों से यह भी पता चला है कि कारी मास्टरमाइंड था सिविलियन किलिंग्स जो कि डांगरी में हुआ था इस साल जनवरी में भी। इसके अलावा कांडी के इलाके में जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर भी जो हमला किया गया था, इसके ऊपर भी कारी का शामिल होने का खबर मिला है। इस ऑपरेशंस में भारी मात्रा में गोला बारूद, युद्ध का सामान रिकवर किया गया है, जिससे भी ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इन terrorist की ये प्लानिंग थी कि इस टेरर एक्टिविटीज को यहाँ पे और बढ़ाया जाए और सिविलियन पॉपुलेशन को अंदर दहशत फैलाई जाए। अभी ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ है, ऑपरेशन बरकरार है, सर्च की प्रक्रिया जारी है और ये ऑपरेशन जो कल जिसकी सक्सेस हासिल हुई है, जिसमें ये दोनों terrorist को मार गिराया गया, ये एक आपसी तालमेल जो कि जेकेपी, भारतीय सेना और बाकी सिक्योरिटी एजेंसीज जो कि इस इलाके में ऑपरेशंस कर रहे हैं, उसकी एक पहचान है। और मैं यकीन दिलाता हूं कि ये प्रक्रिया आगे भी बनी रहेगी और आने वाले दिनों में और भी सक्सेस हासिल किए जाएंगे। थैंक यू, धन्यवाद।